नमस्कार, Gaura Knitting Classes में आपका स्वागत है। और आज की वीडियो में देखिए हम बनाएंगे सॉक्स। और सॉक्स जो है हमें बिना सिले हुए हम बनाएंगे इन सॉक्स को, और वो भी मशीन पे बनाएंगे। इसमें हमें निडल का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, बिना सिले हुए हम ये सॉक्स कंप्लीट करेंगे। और ये देखिए यहाँ पे मैंने ये सॉक्स बनाए हैं, जेंट्स सॉक्स, और इसमें मैंने रखे हैं यहाँ पे ट्वेंटी सेवन फंदे मैंने इसमें रखे थे। हाँ, इसमें मैंने ट्वेंटी सेवन फंदे रखे हैं बॉर्डर के लिए। और इसमें मैं बताऊंगी आपको आगे आगे कि, कि कहाँ पे मैंने कितने फंदे रखे हैं। तो चलिए हम इसे स्टार्ट करते हैं। और अभी जो हम सॉक्स बनाएंगे ये बनाएंगे हम नौ साल के बच्चे के लिए बनाएंगे सॉक्स को। तो देखिए फंदे हम ले लेंगे अपने, किस तरह से फंदे लेने हैं हमने यहाँ पे। नौ साल के बच्चे के लिए मैं यहाँ पे सॉक्स बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैं ले लूँगी ट्वेंटी वन निडल। तो इक्कीस सुई जो है हमें आगे की तरफ करनी है और इस पे हम अपने सिंगल बॉर्डर बनाएंगे। तो फंदे में इसमें देखिए इस तरह से रैप कर लेना है फिंगर पे आपको, और फिर देखिए ये लूप बना लेनी है। ये देखिए अब यहाँ से गिनते हुए जाएंगे, हमें इक्कीस नीडल चाहिए। नौ साल का बच्चा है और इक्कीस नीडल चाहिए हमें। वन टू थ्री, इस तरह से देखिए आपको रैप करते हुए जाना है। दो निडल पे करेंगे और एक निडल को पीछे कर लेंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से देखिए यहाँ पे ये देखिए दो निडल पे हमने यूं इस तरह से रैप किया और जो पहली निडल आगे की तरफ है उसे हम इस तरह से पीछे ले जाएंगे। ठीक है, इस तरह से ले गए। और तो सारी जो निडल है हमारी, जितनी भी यहाँ पे निडल हमने ली है, इक्कीस निडल लेनी है, सब में हमें ऐसे ही करते हुए जाना है। Two four six eight ten twelve fourteen sixteen, ये हमारी इक्कीस सुई हो गई है। और इस तरह से जो है रैप करेंगे और लास्ट में जो हमारी नीडल होगी उसे हमें सिंगल ही नीडल पे सिंगल लेना है इस तरह से और यूँ कर लेना है। अब हम नीडल करेंगे आगे की तरफ और धागे को, ऊन को कैरेज पे ले लेंगे और सिलाई लगाएंगे। पंद्रह सिलाई लगानी है हमें, तो गिनते हुए जाना है और पंद्रह सिलाई लेने तक सिंपल बनाएंगे हम। यहाँ पे बॉर्डर आपको अपने हिसाब से रखनी है, ज़्यादा कम जितना भी रखना है उतनी सिलाई लगाएंगे। हम पंद्रह सिलाइयों की बॉर्डर बना रहे हैं तो हम पंद्रह सिलाई लगाएंगे पहले। दो वेट लगाने के बाद ये निडल आगे करने की ज़रूरत नहीं है। तीन, चार, और इसी तरह से पंद्रह सिलाइयाँ कंप्लीट करेंगे और साथ ही साथ मैं यहाँ पे वेट भी लगा लेती हूँ। और अब हम पंद्रह सिलाइयाँ कंप्लीट कर लेंगे। देखिए पंद्रह सिलाई लगा ली है मैंने और अब क्या करेंगे, दो निडल छोड़ेंगे, एक निडल आगे की तरफ करेंगे, दो पीछे रखेंगे, एक आगे, और इस तरह से निडल की हम पोजीशन रख लेंगे यहाँ पे। और जो निडल आगे की तरफ है उसे हम इस तरह से, उस फंदे को इस तरह से हमें उतारना है और फिर बुन लेना है। ठीक है, सिंगल बॉर्डर है यहाँ पे ये इस तरह से। तो लास्ट में जो है यहाँ पे ये देखिए इस तरह से जो ये फंदा, ये जो लूप है, इस पे हमें अपनी लैच को ले लेना है और सिंपल ऊपर के लिए बुन लेना है। तो हम अपनी बॉर्डर को इस तरह से कंप्लीट करेंगे। जितनी भी नीडल आगे की साइड है सभी को इसी तरह से उनके फंदों को उतारना है और बुन लेना है यहाँ पे। तो अपनी बॉर्डर कंप्लीट कर लेंगे हम। तो देखिए बॉर्डर हो गई है कंप्लीट। और अब इसके बाद देखिए हम यहाँ से ऊपर के लिए लगाएंगे थर्टी फोर सिलाई लगानी है, चौंतीस सिलाई लगाएंगे हम ऊपर के लिए, सिंपल एकदम। वो जो हमारी चौंतीस सिलाइयाँ होंगी वो हम देखिए बॉर्डर हो गया हमारा, बॉर्डर से ऊपर के लिए हमें यहाँ पर चौंतीस सिलाइयाँ लगा लेनी है। ठीक है, तो बिल्कुल सिंपल हमें चौंतीस सिलाइयाँ लगानी है, थर्टी फोर। और तो लगा लेते हैं हम यहाँ पे चौंतीस सिलाइयाँ। तो देखिए थर्टी फोर यहाँ पे मैंने सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब उसके बाद देखिए क्या करना है, जो कैरेज के हुक है हमारे, कैरेज का हुक है पीछे कर लेंगे दोनों साइड के हुक। और उसके बाद उसके बाद देखिए हमें यहाँ पे क्या करना है, एक निडल अपनी लेफ़्ट साइड की हमने आगे की तरफ की और एक सिलाई लगाएंगे अभी, एक सिलाई लगा ली। और अब जो हमारा ये ऊन ऊपर है नीडल के, उसे हम नीचे ले जाएंगे और दूसरी साइड से एक नीडल हम आगे की तरफ करेंगे, फिर एक सिलाई लगा लेंगे। इधर भी नीडल का, नीडल के ऊपर ये धागा है, इसे हम नीचे की तरफ करेंगे और दूसरी साइड से फिर एक नीडल आगे की तरफ करेंगे। देखिए धागे को नीडल के नीचे ले जाएंगे हम इस तरह से और दूसरी साइड एक नीडल आगे करेंगे। इसी तरह से करते हुए जाएंगे बीच में जब तक सात हमारी सुई बचेंगी सेवन नीडल तक। ठीक है, तो इसी तरह से बुन लेंगे हम इसे। तो देखिए इस तरह से बीच में हमारी बची है seven needle, one two three four five six seven, सात नीडल जो है हमारे पीछे की साइड है। अब हमें क्या करना है, फिर देखिए ये जो नीडल के ऊपर अभी लास्ट जो हमने सिलाई लगाई, ऊपर धागा है नीचे करेंगे और जो ये सुई है हमारी इसे हम पीछे करेंगे और एक सिलाई लगाएंगे। अब देखिए अब हम क्या कर रहे हैं, निडल के नीचे से हम जब सुई लेके, सॉरी धागा लेके गए तो हमें ये निडल भी अब पीछे करनी है। जिस निडल के नीचे से धागा होगा, ऊन होगा, वो निडल पीछे की तरफ होगी। अब हम लगाएंगे एक सिलाई। ये देखिए निडल के नीचे हम धागा ले गए और इस जो निडल है हमारी इसे हम पीछे कर लेंगे। इसी तरह से पूरा कंप्लीट कर लेंगे। जो निडल हमारी आगे की तरफ है इन्हें कंप्लीट कर लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने इसको बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद हम बिल्कुल प्लेन सिलाई लगाएंगे। ये देखिए यहाँ तक जो है हमने बना के कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद हम यहाँ से ऊपर के लिए यहाँ से और यहाँ तक बिल्कुल सीधी सिलाई लगाएंगे। अब ये जेंट्स सॉक्स है, इसमें मैंने ज़्यादा सिलाई लगाई है, इसे मैं बता देती हूँ आपको। यहाँ पे मैंने पंद्रह बॉर्डर के लिए सिर्फ पंद्रह सिलाइयाँ ली हैं और उसके बाद मैंने फिफ्टी ऊपर के लिए, पचास सिलाई ऊपर के लिए और इस तरह से यहाँ पे फंदे जो हैं अपने बुने हैं एड़ी के लिए। और फिर इससे ऊपर के लिए फिर मैंने यहाँ पे फोर्टी टू फोर्टी सिक्स तक आपको सिलाई लगा लेनी है। जितना मतलब आपको देख लेना है कि कितनी उनकी लेंथ है पाँव के, मतलब लंबाई एड़ी की, पंजे की, वो उस हिसाब से आपको ले लेना है अंगूठे तक। और फिर इस को यहाँ पे मैंने फोर्टी सिक्स जो है सिलाइयाँ लगाई हैं इस पर और उसके बाद कंप्लीट कर लिया अपना सॉक्स। और यहाँ पे ये बच्चों के लिए बना रहे हैं हम, तो इसमें मैंने क्या कर लिया, इसके ऊपर अब हम लगाएंगे बिल्कुल सीधी सीधी तीस सिलाई और हम ऊपर के लिए लगाएंगे। तो बिल्कुल सीधी लगानी है, इसमें अभी हम कुछ करना नहीं है हमें। हुक चाहे तो आप आगे की तरफ कर सकते हो। दो और बिल्कुल प्लेन सिलाई तीस सिलाई लगा लेंगे। देखिए तीस सिलाई मैंने कंप्लीट कर ली है और उसके बाद फिर से हमें यहाँ पे कैरेज के हुक पीछे की साइड करेंगे। कैरेज को हुक को कर लेंगे हम पीछे की तरफ। और अब फिर से अपनी लेफ़्ट साइड में एक निडल आगे, जैसा हमने अभी एड़ी के लिए किया था बिल्कुल वैसे ही अब हम यहाँ पे भी अपने फंदों को उसी तरह से बुनेंगे। एक निडल आगे की तरफ कर ली है मैंने और एक सिलाई लगा लूँगी। और ये जो ऊन है हमारा निडल के नीचे हम इसे करेंगे और दूसरी साइड से एक निडल आगे कर लेंगे, फिर एक सिलाई लगा लेंगे। फिर से निडल के नीचे हम धागे को ले जाएंगे और दूसरी साइड से निडल आगे करेंगे, फिर एक सिलाई लगा लेंगे और इसी तरह से बुनते हुए जाएंगे हम। बीच में जब हमारी सात सिलाई सॉरी सेवन निडल बचेंगी तब तक इसी तरह से बुनना है हमें। देखिए इस तरह से मैंने इसको बुन लिया है और अब हम निडल के नीचे से हम लेके जाएंगे और एक सिलाई लगा लेंगे हम यहाँ पे। निडल के नीचे से धागा ले गए और फिर अब एक सिलाई लगा लेंगे। दूसरी साइड भी इसी तरह से करेंगे, निडल के नीचे से ले जाएंगे और उसी निडल को पीछे करेंगे।
इस तरह से देखिए पीछे को किया निडल को और फिर एक सिलाई लगा ली। ऐसे ही बना लेंगे हम इसे पूरी, जितनी भी निडल हमारे आगे की तरफ है उनको इस तरह से कंप्लीट कर लेंगे। और अब देखिए लास्ट सिलाई है हमारी, ये देखिए ये हो गया कंप्लीट। अब इसके बाद कैरेज के हुक मैंने कर लिया आगे की तरफ। अब इसके बाद हमें देखिए क्या करना है, यहाँ पे वेट हटा लेंगे हम यहाँ पर और इस तरह से देखिए इसके हम पीछे की साइड अब वेट लगा लेंगे यहाँ पे, ठीक है। अब हमें चाहिए ट्रांसफ़र नीडल सिंगल इस तरह की। अब हमें यहाँ पे करना क्या है, बिना सिले हुए हम इन सॉक्स को बना रहे हैं। तो अब हमें यहाँ पे देखिए आगे दोनों साइड देखिए, यहाँ पे आपको ये जो फंदा दिख रहा होगा लंबा, इसे छोड़ना है, इसके आगे का फंदा ये देखिए जो ये हमारे किनारे के जितने भी फंदे इस टाइप के हैं, यहाँ पे ये, ये जो फंदा आपको दिख रहा है ना, बस अब इन्हीं को हमें उठाना है जो ये नीचे की तरफ हमने बुना है, इस पे से नहीं उठाएंगे हम, जो ये मेरी तरफ का है, ये देखिए ये वाला पोर्शन, इस पे से हम इसके किनारियों के दोनों साइड के फंदों को यहाँ उठाएंगे। अभी हमारा धागा जो है राइट साइड है तो हम लेफ़्ट साइड से फंदे उठाएंगे। तो ये हमने स्टार्टिंग किया यहाँ से, ये नहीं उठाएंगे हम, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये फंदा मैंने ऊपर ले लिया, निडल पे एक सिलाई लगाएंगे। अब इसकी दूसरी साइड देखिए आपको फंदे किस तरह से लेना है, यहाँ इस तरह से नहीं लेंगे हम फंदे, इस तरह से लेंगे तो हमारे फंदे इधर उधर उठा लेंगे हम, तो हमें इस साइड से लेना है। यहाँ से देखिए इस तरह से ये लूप है, इसे छोड़ देंगे और अब हमें ये वाला लेना है, ठीक है, इसके किनारे का ये वाला, ये ये दिख ही रहा होगा आपको, ये जो साइड के जो ये फंदे हैं ना, यही फंदे हमें ऊपर इस निडल में उतारने हैं। ये मैंने उतार लिया, एक सिलाई लगा लेंगे। अब पूरे सॉक्स को लास्ट तक हमें इसी तरह से बुनना है। बहुत ही सिंपल है देखिए ये सॉक्स बनाना। और अभी तक के सॉक्स की जो मैंने वीडियो डाली है उसमें मुझे सबसे इजी यही वाला लगा। ये देखिए इस तरह से दोनों साइड से ये देखिए फंदा लेना है और निडल पे इस तरह से ट्रांसफ़र करके फिर एक सिलाई लगा लेनी है। तो हमें बिल्कुल पूरी जो है एंड तक लास्ट तक हमें इसी तरह से अपने सॉक्स को कंप्लीट करना है यहाँ पे। ये देखिए इस तरह से ये फंदा लिया हमने और इस तरह से। तो देखिए इसे बुनते हुए मैं ऐसे ही जाऊंगी और लास्ट में बुनते हुए पूरे में हमें इसी तरह से जाना है। ये देखिए जितना हमने अभी तक बुना है ना बिल्कुल उसमें हम इसी तरह से फंदे दोनों साइड से लेने हैं लास्ट की दोनों निडल में, और बिल्कुल लास्ट तक जब तक हमारे ये जो बॉर्डर हमने स्टार्टिंग की है यहाँ तक हमारे इस तरह से बुनते हुए हम यहाँ तक ना पहुँच जाएं, तो हम यहाँ तक इन फंदों को बिल्कुल इसी तरह से ले लेंगे।
तो चलिए फिर कंप्लीट करती हूँ मैं बॉर्डर तक और फिर आपको दिखाती हूँ इसे। तो ये देखिए बुनते हुए मैं आ गई यहाँ पे एड़ियों तक और यहाँ पे आपको मैं एक बात बता दूँ कि यहाँ पे जो हमारी ये एड़ी है, ये देखिए, ये बुनते हुए हमने ये दिख रहा है ना आपको तो इसके इस साइड का भी फंदा बिल्कुल एक सीधे में दोनों साइड के फंदे आए, आने चाहिए हमारे। अगर ऊपर नीचे हो रहा है तो आप ये समझिएगा कि फंदे लेने में आपने कहीं गलती कर दी है। अब देखिए मेरी तो दोनों साइड से बराबर बराबर आ रहे हैं। ये देखिए फंदे जो हैं दोनों साइड से बराबर हैं तो इसका मतलब बिल्कुल सही फंदे उठाए हैं इसमें मैंने। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से। तो आप यहाँ पे इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि फंदे जो हैं, जब आप यहाँ पे बुनते हुए आ जाओ तो आप ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि ये दोनों हमारे एक बराबर सिलाई में आ रहे हैं या नहीं। अगर एक सीध पे आ रहे हैं तो इसका मतलब आपने फंदे बिल्कुल सही लिए हैं। तो चलिए कंप्लीट कर लेती हूँ इसे। और ये देखिए बिल्कुल लास्ट में आ चुके हैं हम अब। यहाँ पे ये हमने लास्ट फंदा इस तरह से ले लिया। ये देखिए, अब इतना तो हमने बुन के कर लिया तैयार और उसके बाद अब हम सिलने के लिए ऊपर से इन फंदों को बंद करने के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा धागा लेके कट कर लेंगे। और यहाँ पे हम क्या करना है हमें कि बॉर्डर जो है कंप्लीट भी कर लेनी है हमें। तो चौदह पंद्रह सिलाइयों तक, चौदह सिलाइयों तक नीचे की तरफ़ हम क्या करेंगे इसे उतार लेंगे। दो दो निडल के बीच में एक निडल इस तरह से आगे करेंगे और जो निडल हमने ये आगे की तरफ़ की है इन्हीं को चौदह सिलाई तक नीचे की तरफ़ खोलेंगे हम इसे और बुनेंगे इसको, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और अब हम इसे इस तरह से ले लेंगे। अब इसे बुन लेंगे ऊपर के लिए। तो बॉर्डर हमें इस तरह से बनानी है दूसरी साइड की। एक तो हमने स्टार्टिंग में बना ली थी और अब जो हम लास्ट कर रहे हैं इस सॉक्स का कंप्लीट होने को ही है ये। तो यहाँ पे अब हम इस तरह से अपने वो बनाने, क्या कहते हैं उसे, बॉर्डर बनाने हैं। तो ये इस तरह से, तो इस तरह से अब बॉर्डर कंप्लीट कर लूँगी मैं। छः, आठ, दस, बारह, तेरह, और ये इस तरह से तो यहाँ पे फंदे आप अपने हिसाब से देखिएगा कि कितनी सिलाइयों पे आपको बॉर्डर कंप्लीट करनी है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे पंद्रह फंदे और इस पे मैंने पंद्रह सिलाइयाँ, इस पे मैं अपना बॉर्डर इस तरह से कंप्लीट कर लूँगी पूरा और लास्ट में हम इसे सिल लेंगे। और अब देखिए यहाँ पे हम फंदे करेंगे अपने बंद। बंद किस तरह से करने हैं हमें यहाँ पे फंदे अपने सुई से, वो हम देख लेंगे। यहाँ मैंने इस तरह से फर्स्ट नीडल पे अपना धागा लिया, सेकंड नीडल से मैंने इसे बाहर की तरफ निकाल लिया इस तरह से। फिर से हम फर्स्ट पे ले जाएंगे, सेकंड को छोड़ के थर्ड नंबर के नीडल पे इस तरह से नीडल ले जाएंगे। इससे क्या होगा, ये फंदे हमारे सुई से बंद होंगे। अब देखिए यहाँ से हमारा जो है इस फंदे से हमारा धागा बाहर आ रहा है, तो इसकी जो लेफ़्ट सॉरी राइट में जो फंदा है उसमें से हम इस तरह से अंदर की तरफ ले जाएंगे और उसकी लेफ़्ट का जो फंदा होगा उसमें हम नीडल को इस तरह से बाहर की तरफ लाएंगे। और इस तरह से जो है हर तीसरे फंदे पर हमें अपना सुई जो है उसको हमने अंदर से बाहर की तरफ लाना है और ये जो हमारे फंदे होंगे वो बंद होते हुए जाएंगे। तो फंदे बंद कर लेते हैं और फिर हम अपने सॉक्स को देखेंगे कि किस तरह से हमारा सॉक्स जो है बिना सिले हुए हमने कंप्लीट किया है। और लास्ट में देखिए इस तरह से हमें अपना फंदा बंद करना है यहाँ पे और फिर ये हमने इस तरह से पक्का कर लेंगे अब हम यहाँ पे इसको। और अब जो फिनिशिंग वगैरह रह गई होगी उसे हम यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे। देख लेते हैं, ये देखिए तो इस तरह से हमारे यहाँ पे ये फंदे जो हैं बंद हो गए। ये देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फिनिशिंग के साथ फंदे बंद हुए हैं हमारे। और इसकी दोनों साइड देखिए ये जो धागा यहाँ पे निकला है इसे हम अंदर की तरफ इस तरह से कर लेंगे कंप्लीट। तो अभी आप देखिए कि किस तरह से जो है हमारा सॉक्स बन के तैयार हुआ है। ये देखिए कि आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर तरीके से हम इसे बना पाए हैं और बिना सिले हुए हमने जो है अपने सॉक्स को रेडी किया है। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।